हलो स्टुरेंट्स वेल्कम बैक अजनाद अग्यादेमी यूट्यूब चनल मैसे फिर अर्टिप सिंग अंड हम डिसस कर रहे हैं आपका चप्टर 3 टिक्नोमेटिक फंक्शन्स मिस्लेनियस पर इससे पहले अपने तीन एक्साइज कंप्रिट करिया है 3.1 3.2 3.3 कोई भी से किवलमें मिसलेनियस पकड नहीं है तो मिसलेनिस ग्जैम्पल हमने 18 से क्या रहा है सामेक्स कॉस य आपको लाइस इसे निकालना है आप साइंंच क्लस प्लस य का फार्मुला चैन जोब तर चत्का विम्त सब्त हमें साइ्स की जारते हो हमें 받고 उडला से साइन दर्दा FRE मै sin square x plus cos square x equals to 1 तो अब आप यहां से बताओ cos square x की value कितनी हो जाएगी अगर cos x की value निकालनी है तो 1 minus sin square x हो जाएगी कर दो put 1 minus sin x की value कितनी है 3 by 5 का whole square 1 minus 3 3 is a 9, 2 2 is a 5 what we get 25 minus 9 by 25 what we get 16 by 25 and what we get finally 4 by 5 cos x की value अब आपको क्या पता ना है पता है यहां पर given that x lie in second quadrant अगर x जो है वो second quadrant में lie कर रहा है इसका मतलब क्या होता है second quadrant का होता है अरे बहुँ second quadrant यहां पर है यहां पर sin positive है उसके अलावा सब negative है तो हम हमें क्या निकालना था cos x निकालना था cos x की क्या value लूँगा मैं negative value लूँगा क्यों लूँगा समझ माया क्योंकि second quadrant के अंदर जो है sin positive होगा बाकि सब negative रहेंगे देखरो केवल यह sin x positive है cos x automatic negative आ गया अब आजाओ second case के लिए अब आपके पास देखो यहां पर cos y given है minus का 12 by 13 ओके आपको sin y निकालना है तो मैं directly sin y का formula लिख दूँ कि 1 minus cos square y यहां से देखके न यहां पर जैसे cos x का formula था 1 minus sin square ऐसी मैंने इसका लिख दिया 1 minus cos इसका formula क्या हो जाएगा minus 12 by 13 का whole square what we get minus है तो positive बन जाएगा 144 और यह 169 LCM लिलू इसका 169 minus 144 upon 169 कितना आएगा sir 169 मिसी गया तो 25 by 169 कितना आएगा आपके पास देखो सर्फ प्लस माइनस का 5 by 13 और हमें पता है y lie in second quadrant so sin y जो होगा वो क्या आएगा positive 5 by 13 आएगा क्या आएगा positive 5 by 13 आएगा समझ में आ गया अभी इन दोनों value से हमें क्या करना है बतातों next slide पर आजाओ यहां तक pause करके copy कर लेना सभी distance देखो sin x है मारे पास 3 by 5 और cos x हमने अभी अभी निकाला पीछे साइन वाई हमने निकाला यहां पर 5 by 13 और cos y हम अरपास गिविन है माइनस 12 by 13 अब हमें क्या find करना है सर हमें find करना है sin x plus y find करना है अब इसका formula आप जानती हूं sin x cos y plus sin y cos x होता है अब इनकी value जब दो बस इतना ही करना है अब sin x का value है 3 by 5 multiply cos y का value है minus 12 by 13 प्लस sin y का value है only 5 by 30 cos x का value है minus 4 by 5 अब जो कटता है वो काट दो जैसे की सर 5 से 5 कट हो जाएगा यहां पर कितना कट होगा सर यहां कुछ ने कट होगा यहां हो जाएगा आपके पास minus 4 और यहां हो जाएगा 13 यहां आप LCM ले सकते हो 65 का मतलब कहते है 13 into 5 LCM कितना हो जाएगा आपके पास 65 ही हो जाएगा तो minus 35 और यह 5 times 5 4s are 20 what we get 20 30 20 30 50 56 और minus 65 यह आगया आपके पास किसकी value आ गई है यह sin x plus y की value आ गई है अब बताओ क्या समझ में नहीं आया कि लिए रहे हां तक यह हुआ पर अपलीड मिसलेश एग्जमपल नुमर 18